Paa Paa T V.
तारिका का बनाया हुआ खाना और उसका बर्ताव नागरानी मनसा से बिल्कुल अलग था, इसलिए नागराज रुद्र का ध्यान उस पर पड़ गया था।
आज ये मनसा इतना अलग बर्ताव क्यों कर रही है? क्या बात है? मनसा, आज तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना?
हाँ बिल्कुल, मुझे क्या हुआ है?
नहीं, मुझे लगा तुम्हारी तबीयत खराब है, इसलिए सोच रहा था कि नागवेद को बुला लूं।
नहीं नहीं नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
ठीक है।
कुछ देर बाद नागराज रुद्र ने देखा कि नागरानी मनसा बिना बताए घर के बाहर चली जा रही थी।
ये मनसा को क्या हो गया है? ये ऐसे कहाँ जा रही है? मनसा बिना मुझे बताए कुछ नहीं करती, कुछ तो गड़बड़ है।
नागराज रुद्र भी नागरानी मनसा के पीछे पीछे चलने लगे। नागराज रुद्र ने देखा कि नागरानी मनसा बिल्डिंग की पिछली ओर गई, सुनसान कोने में।
ये कहाँ जा रही है?
और बस तभी बहरूपी नागरानी मनसा ने पीछा कर रहे नागराज रुद्र को देख लिया। अरे बाप रे, ये मेरा पीछा क्यों कर रहा है? कहीं से मुझ पर शक तो नहीं हो गया? मुझे तुरंत वापस लौटना चाहिए। और फिर बहरूपी नागरानी मनसा दूसरे रास्ते से फ्लैट वापस लौटने लगी।
शायद इसने मुझे देख लिया।
नागराज रुद्र और बहरूपी नागरानी मनसा दोनों फ्लैट में वापस आ गए। दोनों के बीच एक अजीब सी खामोशी थी। कहीं इसको मुझ पर शक तो नहीं हो गया?
अचानक मनसा को क्या हो गया?
आखिर उन दोनों के बीच की चुप्पी टूटी।
मैं साधना में बैठ रहा हूं।
ठीक है। बाप रे, मुझे तो लगा शायद इसे मुझ पर शक ही हो गया। इस बार बाल बाल बची। अब जो भी करना होगा सोच समझ कर करना होगा। नागराज रुद्र साधना में बैठ तो गए, पर आज उनका मन विचलित था। वो समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर क्या गड़बड़ थी।
जय भोलेनाथ। ओम ओम।
और बस तभी शेषनाग वहां प्रकट हुए।
प्रणाम गुरुदेव। आज तुम्हारा मन इतना विचलित क्यों है रुद्र? ये तो मैं भी नहीं समझ पा रहा हूं गुरुदेव। सब कुछ सही है, पर फिर भी सब कुछ गलत लग रहा है, जैसे कुछ तो गड़बड़ है। हम्म, तुम्हें शांत रहने की जरूरत है रुद्र। अपने मन को शांत करो और फिर नागमणि से सहायता मांगो। जैसी आपकी आज्ञा गुरुदेव।
नागराज रुद्र को मार्गदर्शन देकर शेषनाग गायब हो गए। नागराज रुद्र वापस साधना में बैठ गए। इस बार उन्होंने अपने मन को शांत किया। फिर नागराज रुद्र ने नागमणि बाहर निकाली और नागमणि को हाथ में थाम कर बोल पड़े।
हे नागमणि, अब आप ही मेरा मार्गदर्शन कीजिए। आज मैं इतना विचलित क्यों हूं? मेरी नागरानी मनसा को क्या हो गया? कृपया मेरा मार्गदर्शन कीजिए।
नागमणि की शक्तियों से नागराज रुद्र को असली नागरानी मनसा दिखने लगी, जिसे राक्षसों ने बंधक बनाकर रखा था। और बस उसी क्षण नागराज रुद्र को सब कुछ समझ आ गया। नागराज रुद्र क्रोधित थे, उनकी आंखों में क्रोध भर गया। वो क्रोध में उठकर बहरूपी नागरानी मनसा के पास गए। आपको कुछ चाहिए क्या?
हाँ, तुम्हारी जान।
ये सुनकर बहरूपी नागरानी मनसा के पैरों तले जमीन खिसक गई। नागराज रुद्र ने बहरूपी की गर्दन पकड़ ली।
बताओ, बताओ मेरी मनसा कहाँ है?
वो वो
बताओ, बताओ, वरना ये क्षण तुम्हारा आखिरी क्षण होगा।
वो नागरानी मनसा जंगल में कैद है।
तुम लोगों ने मेरी नागरानी को कैद किया, अब मैं तुम लोगों को हरगिज नहीं छोड़ूंगा, बिल्कुल नहीं।
तारिका अपनी जान बचाकर भागने की कोशिश कर रही थी, पर नागराज रुद्र ने अपनी शक्तियों से उसके आसपास अग्नि का घेरा बना दिया। मुझे छोड़ दो।
नहीं, तुम्हें बहुत अवसर मिले थे जिंदा रहने के, लेकिन तुम्हें तो नागमणि चाहिए ना। अब मुझसे नागमणि लेकर दिखाओ।
हे शैतान, मेरी मदद कर, शैतान मेरी मदद कर।
बुला ले जिसे भी बुलाना है, आज तुझे कोई नहीं बचा सकता। तेरे बाद हर एक राक्षस का अंत करूंगा।
शैतान ये सब देख रहा था, पर नागमणि की शक्तियों के सामने वो कुछ कर ना सका। नागराज रुद्र ने अपना उग्र रूप ले लिया और अपना सारा जहर तारिका के शरीर में डाल दिया। तारिका तड़प तड़प कर मर गई और ये सब शैतान देखता रहा। तारिका के मरने के बाद शैतान ने अपने चेलों को आवाज लगाई।
तारक, मोर,
बोलो शैतान।
तारिका को मार दिया। उस नागराज रुद्र ने तारिका को मार दिया।
क्या मेरी तारिका को मार दिया? मेरी तारिका को मार दिया।
हाँ, और अब वो तुम दोनों को भी मार सकता है।
मैं उसे छोड़ूंगा नहीं।
हम उसे मार देंगे और वो नागमणि हासिल कर लेंगे।
बेवकूफ मत बनो तारक और मोर। तुम दोनों जानते हो उस नागराज रुद्र के पास अभी भी वो नागमणि है, और वो नागमणि की शक्ति के सामने तुम दोनों कुछ भी नहीं हो।
तो हमें क्या करना चाहिए?
मेरे पास चले आओ जल्दी, इससे पहले कि वो नागराज रुद्र तुम दोनों तक पहुंचे। यहां चले आओ।
ठीक है।
यहाँ नागराज रुद्र और नाग सैनिक नागरानी मनसा की खोज में जंगल पहुंचे।
नागरानी मनसा यहीं कहीं होगी। आप फिक्र मत कीजिए नागराज, हम नागरानी को अवश्य ढूंढ लेंगे।
नाग सैनिक और नागराज मिलकर नागरानी मनसा को ढूंढने लगे।
शैतान का संदेश सुनते ही मोर वापस लौटने को तैयार हो गया, पर तारक वहीं डटा रहा।
चलो, सुना नहीं शैतान ने क्या बोला है?
मैं नहीं आ रहा।
क्या पागल जैसी बातें मत करो, वो नागराज रुद्र तुम्हें भी मार देगा।
मार सके तो मारने दो, मेरी तारिका को उसने मार दिया। अब मैं उस नागराज रुद्र से बदला लेकर ही रहूंगा। मैं नहीं डरता उस नागराज रुद्र से।
तारक, ये सही समय नहीं है।
मुझे समय की परवाह नहीं, मुझे बस बदला चाहिए, बदला।
हम बदला जरूर लेंगे, बस कुछ ही दिनों में वह नागमणि हमारी होगी। फिर तुम नागराज रुद्र के साथ जो करना चाहो कर लो, पर अब चलो मेरे साथ।
एक ओर नागराज रुद्र जंगल में नागरानी की तलाश में थे और दूसरी ओर तारक बदला लेने का निश्चय कर चुका था। क्या नागराज रुद्र और तारक का आमना सामना होगा? क्या नागराज रुद्र सारे राक्षसों का सर्वनाश कर देंगे? जानने के लिए देखते रहिए हमारा अगला एपिसोड।